Assalamu alaikum I hope you all are doing well तो आज मुझे कुछ important बताने है आपको regarding results ठीक है चाहे हो class 10th हो, चाहे हो class 11th हो, चाहे हो class 12th हो तो अगर मैं results की बात करूँ, देखो मैंने बताया था कि last week of May तक आपका result आजाएगा, last week of May in the sense जो ये मे का month है, ये 31 है हमारे पास, right So after 28th, आप expect कर सकते हो result तो लेकिन मुझे अभी एक बच्चे ने link sent की थी, जेकि study material के video की So उसमें उनने बताया है कि 10th June से पहले result नहीं आएगा, हाला कि उनने भी पहले ये बताया था कि 5th June पहले result नहीं आएगा, ठीक है तो आज उनका paper था, उस चीज की वज़ए से, maybe आपका जो result है, वो delay हो सकता है, because वो class 12th का paper है And जो आपको जेकि study material बता रहे है, like के हर एक का result जो है, वो same date को आएगा, चाहा हो hard zone हो या soft zone हो, वो मैं भी आपको बता रहा था, hard zone, soft zone का result इनको एक साथ declare करना है, that's why it is taking time आप expect कर सकते है, result लेकिन जो ये paper delay होया है, अगर जेकिपोस वालों का यही plan है, like Jumbo Division, Kashmir Division and Leh Ladakh आता है, उनका एक ही दिन result नकालना है, तर आपके result में और time लग सकता है, ठीक है, अगर ऐसा नहीं है, Leh Ladakh का अलग से नकालना हो, Kashmir में hard zone, soft zone का अलग से नकालना हो, और Jumbo Division का अलग से नकालना हो, तब possibility थी कि आपका last week of May तक result आजाएगा, मतलब 28 के बाद बाद result आपका आजाएगा, अब मुझे ये भी बताना है, अगर 12th का result delay हो रहा है, that means 10th का भी हो जाएगा, that means 11th का भी हो जाएगा, ठीक है, तो मुझे यही चीज़ बतानी है, लेकिन मैं ये बाद भी बताओ, it is not fair, ठीक है, कि अगर आप result निकालने में इतना time दे रहे हो, बच्चों का, मुझे एक mental state होती है, बच्चों का, मैं कितना भी आपको बताओ, like आपको जो दानिश साहब है, मुझे के study material, वो भी आपको बता रहें, कि आप अपने examination पर focus करें, जो आपको बताओंगा आपको, कि आपने examination पर focus करें, जो आपका next is, for example, CUET है, ठीक है, मैं खुद भी student था, right, जो ये result की tension होती है, चाहे कितना भी आपको कोई ये बता दे कि बी काम, कुछ भी नहीं होगा, बट अंदर ही अंदर जैसे हम निमाज पढ़ेंगे, दुआ करेंग इस भी मना ली, उनका नेक्स क्लास भी हो रहा है, बलब वो नेक्स क्लास के result के weight में है, और हमारे जो जेकिपोस वाले है, वो वहीं के वहीं है, कोई result नहीं आ रहा, चाहे मैं last week of May बताओं, आपको दाने साब 10 जून बताएं, आपको हमारे बास और एक यूटूबर है, ज आपकी mental health मैं समझ सकता हूँ, आपकी वो situation कहाँ पर है, वो मैं समझ सकता हूँ, बट हाँ, दुआएं करें, आपको हमारे लिए वहीं करें, जो बहतर हो, बाकी देखो, जब भी result आना होगा, आ जाएगा, हाँ मैं इतना बता सकता हूँ, 28 के बाद, 28 में के बाद, be ready, ठीक कि आपने कुछ कम लिखा, आपने कुछ लिखाई नहीं है, तो वहाँ पे खुदबा खुदबा पास रखेंगे, ऐसा तो नहीं होगा, जिसने जैसा लिखा होगा, वहाँ पे उतने ही marks भी आ जाएंगे, अपने आप पे बरोसा रखें, मैं इतना बताऊंगा, अल्लात अल जाएंगे, तो वाकि इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें, शेर करें हर एक बच्चे के साथ, साथ ही साथ हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब, जरूर करें, ताकि आपको ऐसी बेनविशन वीडियो तो लेटस अबडेट्स मिलती रहें, तो हम मिलते हैं किसी और